31 अगस्त सोमवार को भाजबा द्वारा हल्ला बोल कारेक्रम के दोरान भारतिय जनता पार्टी के मंडल अध्यक्ष द्वारा सहयक अभियंता कारियलियों पर धरना प्रदर्शन हल्ला बोल कारेक्रम आयोजित किये गए आदश मंडल द्वारा परबतपुरा पावर हाउस पर सदबुद्धी यग्य किया गया जहां दक्षिण विधायक अनीता भदेल के नित्रत्व में मंडल पदादिकारी और कारे करताओं ने राजिस्तान की कॉंग्रेस सरकार को सदबुद्धी देने के लिए पावर हाउस के बाहर सदबुद्धी यग्य किया इस अवसर पर अनीता भदेल ने मुख्य मंत्री अशोग गहलोद को आड़े हातों लेते हुए उनके द्वारा किये गए वादों को दोहराया और उनके द्वारा किये जा रहे हैं जनता के सोशन पर उनकी खिचाई की सद्बुद्धी यग्य का आयोजन हमारे आदाश मंदर के तरिकतां पर रखा रहा है इस सद्बुद्धी खिचाई की गही है कि इस तरह से जनता पर उनके बड़े हुए जो दरे है उसका बोल जाना है कि सानों की सबशड़ी बंद करी है हमाईशा स्वास्त भीमा योजना का लाग नहीं मिल रहा है इस कोरोना के काल में सरकार आकोरों को छुभाने की कोशिव रही है और जिस तरह से आज अकबाने सामने आइए कि कोटा में जिस तरह से कोरोना का विसकूर्ट हुआ है सरकार ने ये टैक कर दिया है कि आगो जिलाइस तरी रिपोर्ट प्रगाशित नहीं की जाएगी इसका मतलब है कोरावा भयावा रूप धारल कर रहा है सरकार ने इतनी विशम परिस्थितियों में भी टैक्स को लगाने की जुल्म किया है पेट और डिजल पर बैट को बढ़ाया है खिसानों के उपर उसके एक परसें जो मंदी टैक्स को बढ़ाया है तो सबी शेत्रों में किसानों को रहत लिए किसानों ने बंद कर दिया है इसलिए इस सब के विरोगे आज भाती जंता पार्टी आदाश मंदल द्वारा इसके बहुत है और जंता एकती है सोंवार दोपहर बारा बजए आरे मंदल द्वारा हजारी बाग पावर हाउस पर शव यात्रा निकाल कर सरकार के खिलाफ जोड़दार प्रदर्शन किया गया इसके पश्चात जलकारी बाई मंडल द्वारा दौपहर तीन बजे मदार एक्स येन कारेले पर जनताओ दारा मुख्य मंत्री को बिजली की दरे कम करने के लिए पोस्ट कार्ड लिखे गए इसके अलावा उत्तर विथांसाबस शेत्र के भी तीनों मंडलों पर भाजबा पदादीकारियों द्वारा बिजली की बड़ी हुई दरों को लेकर सरकार के खिलाफ हल्ला बोल कारिक्रम करते हुए विबिन्न तरीकों से विरोध प्रदर्शित किया गया वर्ड 58 के पार्शद प्रकाश महरा मंडल अध्यक्ष महिंद्र जादम पूरु शहर अध्यक्ष अर्विंद यादव आदी ने बताया कि कॉंग्रेस सरकार कोरोना के बीच पहले से ही आर्थिक और मानसिक रूप से तरस्त जनता को फ्यूल सरचार्ज और बिजली के बिलो हला बोल कारिकरम आयुजित कर अलग अलग तरीकों से सरकार को आयना दिखाने का काम किया जा रहा है तो आज अशुक गैलो सरकार ने अपनी वादा खिलापी किये उसके खिलाप में पूरे राजस्तान के अंदर यह भरते जिंता बल्टी हर एक मंदल इस तरह पर अपने आपन का करिकरम है और आगे इस तरह के गैलो सरकार के खिलाप में करिकरम करने जा रहे हैं तो आज जो अशुक गैलो सरकार ने जो वादा खिलापी किये जनता को जहां इन्होंने बिजली के माफ करने के लिए बोला उसके जगे इन्होंने फ्यूल चार्ज बढ़ा के जो आम जन का खून पीने का काम करा है आज बिजली के बिलो के अंदर बिल नहीं वो करंट लग का मैंदल अध्यक्स कि हमारे बजंग मैंदल के मंदल अध्यक्स है मैंदर जी जादम कि नेत्रत में हम सभी पात्सगन सभी हमारे वाडवासि और जो इस मंदल में सब आते ह। सबीने मिलकल आज हमने विद्दुक वर्दी के विरोध में हल्ला बोल कारेकर्म रखा गया है उसके हमने यहां पे गेलो सरकार से हमने कहा होस में आओ वन्ना यह पबलिक आपको फोस में लाना जानती है और इनुने पूर में भी निलकाता हैं कि हम जब भी आएंगे तो किया था और उसकी कड़ी में जोड़ते हुए परदेश के आवान पर आज हमने यहां पर मतलब आके यह जला बोल कारेकरम रखा है और जहां भी जरूत होगी कलेक्टी में भी जाएंगे और काइब होंगे हमारे साथी पारशाथ बंदू सभी लोग आए हुए हैं यहां पर पैसे जो भी हैं जब पिरियंका गांधी केती है कि हमारे जो एंटी कांग्रेस गोवर्मिट है वहां पर करो तो आपके तो यहां और खुद की यहां तो माप कराई यहां पर तो हमसे माप करें इस यूद्ध के अंदर जो कोरोनमारी चल रही है उसके अदर आदमी कैसे यूज करता है बला जोपड़ी में रहो या मेल में रहो उसे लाइट अती आवाज सके इसलिए हम कहते हैं अतिस्क्रोस में आवे अन्यत हमें जो भी परदेश से आदेश मिलेगा उसकी हम करते वे कलेक्टर पे यहां भी यह पूर जहां भी धन्ने की जब वहां जाएंगे पूरोना के संकट काल में जब पूरा जंजी वन अस्वेस थो रहा है लोग रही तरही कर रहे हैं ऐसे विपरित समय में अंतर कले में उलजीवी कॉंग्रेस पार्टी ने 70 पैसे प्रती यूनिट पिछले दिनों में बिजली के दामों में वरदी करी है और अभी 30 पैसे फ् लाबोल कारिक्रम के तैथ अजमेर शहर जिला के सभी 6 मंडलों के उपर हमने दो विद्धुत केंद्रें उनके उपर प्रदसन करके संबंदित वरिष थदिकारियों को ग्यापन दिये और हमने मांग किये कि जन्त कि कोरोना काल के अंदर जन्ता बहुत पीडित हुई है उन कि वीचियर बढ़ना बंद किया जाए और अगर सरकार भारती जन्ता पार्टी की इस ग्यापन पर विचार नहीं करती है तो आने वाले समय में भारती जन्ता पार्टी और उग रांदोलन करेगी और जन्ता को रहात पौशने के लिए निरंतर संगर सरत रहेगी राजस्तान सरकार क्या अगर दिली का एजन्टा नहीं अपना सकती है यह राजस्तान सरकार कहीं बिचार करने लायक नहीं है आपसी यंतर ख्ले में आपसी झगणों के अंदर यह इस तरहिए कि आम जन्ता के इ openness की तरप इनका ध्यांन नहीं है अपसरशाई हावी है और मन वक्स के नाते हम लगातार इसका विरुद करेंगे